नमस्ते दोस्तों मैं पंची आप लोगों को पिंग पंची चैनल को स्वागत करती हूँ आज का रेसिप ये सूखी मचली ड्राइफीस का करी बनाते हैं तीन बड़ा स्पून मस्टर्ड लिये हैं और चार मिर्ची और दो प्याज दो कटावा टमाटो लिये हैं सबको हम ब्लेंड कर लेंगे अलग-अलग से देखिए हमारा मस्टर्ड पेस्ट बन गया ये रहा हमारा टमाटो का पेस्ट हम दो पेस्ट बनाएं यहां पे एक मस्टर्ड पेस्ट एक टमाटो पेस्ट बनाएं देखिए दोस्तों हमने यहां पर धुलाववा सुखी मचली या ड्राइफिस लिये हैं कड़ाई में हम 2 स्पून टेल लेंगे 5 पूरण दाल दें सुखी मचली को हम अब भी कड़ाई में डाल देंगे आप 1 स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे हम थोड़ा उपर निचे कर लेंगे एकस को नमक डालेंगे यह बीना नमक बाला सुखी मचली है इसलिए हम यहां पर नमक डाल रहे हैं हम अच्छी तरह से नमक को मिक्स कर लेंगे और थोड़ा फ्राय कर लेंगे देखिए हमारा अची तरह से फ्राय हो गया है अब हम इसको ग्रेवी बनाएंगे अब यहां पर मस्टर टेस्ट डालेंगे अच्छी प्रेशनीच कर लेंगे दो मिनित तक हम इसको पकाएंगे अब टमाटो का पेस्ट यहां पर डालते हैं अब इसको दो मिनित तक उपनिचे काएंगे अच्छी दवेशनीच कर लेंगे दें थोड़ा सा पानी देंगे हाँ पर हाप ग्लास पानी देंगे अब इसको दस मिनित तक पकाएंगे देखिए हमारा बन गया सुकी मचली ग्रेवी अब भी बनाएं टेस्ट कीजिए और हमें कमेंट कीजिए देखिए हमारा बन गया सुक्खे में का करी सुक्खे में का करी के साथ मुद्दे आप भी टेस्ट कीजिए और बताएं केसे लगता है मुद्दे के साथ सुक्खे में इनका करी ड्राफिस आपको केसे लगता है हमें भी कमेंट कीजिए मुद्दे सब के लिए बहुत अच्छा होता है बहुत सरकाल्चिम होता है थैंक यू फॉर वाचिंग